हेलो स्टूडेंट्स, Hindi माध्यम से पढ़ाई करने वाले बारहवीं भौतिकी के विद्यार्थियों के लिए मैं Abhay Kumar अध्याय तीन धारा विद्युत को इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूँ। सबसे पहले ओम का नियम। ओम ने यह बतलाया कि किसी चालक से होकर प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके सिरों पर आरोपित विभवांतर के समानुपाती होता है, अर्थात आई वैरीज एच भी यदि ताप, दाब एवं घनत्व नियत हो। तो इसे आप लोग नोट कर लें। ओम का नियम, नियत ताप, दाब एवं घनत्व पर, मतलब जब भौतिक अवस्थाएं समान हो, जैसे कि ताप, दाब, घनत्व, उसमें कोई चेंज नहीं हो, तो ऐसी स्थिति में किसी चालक से प्रवाहित होने वाली धारा चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर के समानुपाती होता है। नियत ताप एवं दाब पर किसी चालक से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा, विद्युत धारा को आई संकेत से सूचित किया जाता है, कैपिटल आई या स्मॉल आई से। यहाँ पर कैपिटल आई संकेत से सूचित किया जा रहा है। विद्युत धारा कैपिटल आई, ब्रैकेट में इसका संकेत। तो नियत ताप एवं दाब पर किसी चालक से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके सिरों पर आरोपित, चालक के दोनों सिरों पर आरोपित विभवांतर, कैसे विभवांतर आरोपित किया जाएगा? चालक के दोनों सिरों के बीच में डीसी बैटरी जोड़ दिया जाएगा। तो बैटरी का, बैटरी के धन ध्रुव से चालक का जो सिरा संयोजित होगा वह धन विभव पर होगा, और बैटरी के ऋण ध्रुव से चालक का दूसरा सिरा संयोजित होगा वह ऋण विभव पर होगा। तो इस प्रकार धन विभव से ऋण विभव की ओर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा, जिसके कारण उस चालक से होकर धन विभव से ऋण विभव की ओर धारा प्रवाहित होगी, जो कि उस चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर, जिसे बैटरी जोड़कर चालक के दोनों सिरों के बीच बैटरी जोड़ करके उत्पन्न किया गया है, तो उस विभवांतर के आरोपित हो जाएगा होगा उस चालक से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा।
तो नियत ताप एवं दाब पर किसी चालक से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा जिसका संकेत कैपिटल आई, उसके सिरों मतलब चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर भी, जिसका संकेत यहाँ भी है, विभवांतर का संकेत कैपिटल भी होता है, बड़ा भी, विभवांतर के सीधे समानुपाती होता है, के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है। समानुपाती का मतलब हुआ विभवांतर बढ़ेगा तो धारा भी बढ़ेगा, विभवांतर का मान कम होगा तो चालक से प्रवाहित होने वाली धारा का मान भी कम होगा। मतलब विभवांतर के अनुपात में धारा का बढ़ना या घटना ये समानुपाती हो गया, ये समानुपाती होता है। अर्थात आई संकेत के रूप में आई समानुपाती का चिन्ह वेरीज एच भी, और इसे भी वेरीज आई भी लिखा जा सकता है, आई समानुपाती भी या भी समानुपाती आई, और V equals to R into I, V बराबर एक नियतांक दे करके, तो नियतांक के के जगह आर है, नियतांक दे करके इसे बराबर किया जा सकता है, इसे समीकरण के रूप में लिखा जा सकता है इस संबंध को V वेरीज आई को। तो V equal to नियतांक आर दे करके इसको बराबर किया गया, समीकरण के रूप में लिखा गया, तो V equal to R into I, जहां आर एक समानुपाती नियतांक है जिसे चालक का प्रतिरोध कहा जाता है, और इसको आर आई या I R, तो V equal to I R, और यही ओम के ओम के नियम का गणितीय रूप है। यह ओम का नियम है V equal to I R, यह ओम के नियम का गणितीय रूप है। इसे समीकरण एक दे दें, यह ओम का नियम है, ओम का नियम का गणितीय रूप है। ओम का नियम हो गया यही कि नियत ताप एवं दाब पर दाब पर किसी चालक से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा आई उसके सिरों पर आरोपित विभवांतर V के समानुपाती होता है, अर्थात आई वेरीज एच भी और V वेरीज एच आई, इसको लिख सकते हैं, इसको पलट करके भी। Therefore V equal to R into I, x एक नियतांक दे करके इसे इस संबंध को बराबर कर सकते हैं, समीकरण के रूप में लिख सकते हैं V equal to R I, और पहले आई उसके बाद आर भी लिखा जा सकता है, दोनों का प्रोडक्ट है तो, तो V equal to I R, और यही ओम का नियम का गणितीय रूप है, जहां आर एक समानुपाती नियतांक है जिसे चालक का प्रतिरोध कहा जाता है, जिसे उस चालक का प्रतिरोध कहा जाता है। ओम का नियम केवल धात्विक चालकों के लिए ही सही है, अर्धचालकों के लिए ओम का नियम डेविएट करता है। अर्धचालकों के लिए ओम का नियम में V और I का जो रेशियो होता है वह रेखीय नहीं होता है, अरेखीय हो जाता है, वक्र हो जाता है। इसलिए केवल धात्विक चालकों के लिए ही V और I का जो अनुपात है वह नियत होता है। मतलब अगर वोल्टेज में परिवर्तन के साथ, विभवांतर में परिवर्तन के साथ धारा के बीच अगर ग्राफ खींचा जाए, वोल्टेज के साथ धारा में परिवर्तन को दर्शाने वाला ग्राफ, तो वह सीधी रेखा प्राप्त होती है। मतलब सरल रेखीय रूप होता है केवल धात्विक चालकों के लिए, और वह वह भी बहुत ऊंचे ताप पर नहीं, बहुत ऊंचे ताप पर ताप बढ़ने से चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, तो फिर वहाँ पर ओम का नियम ओम का नियम अपने मतलब वोल्टेज तथा धारा का अनुपात, विभवांतर तथा धारा का अनुपात नियत नहीं रह पाता बहुत ऊंचे ऊंचे ताप पर। कमरे के ताप तक तो चल जाएगा, लेकिन कमरे के ताप से ऊंचे ताप पर, कमरे के ताप से अधिक ताप पर, सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड कमरे का ताप होता है, लेकिन उससे अधिक ताप पर चालक का ताप बढ़ने से चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, तो फिर विभवांतर तथा धारा का अनुपात नियत नहीं रह पाता। मतलब ओम का नियम वहाँ, ओम का नियम वैसी स्थिति में अपने सही रूप में, मतलब V by I का अनुपात कांस्टेंट नहीं हो पाता। अब वहाँ पर फिर सरल रेखा से आई we graph में धारा और विभवांतर के बीच ग्राफ का के बीच ग्राफ खींचने पर जो सरल रेखा प्राप्त होती है, तो वह सरल रेखीय पथ से ऊंचे ताप पर जाकर के वह सरल रेखा डेविएट हो जाती है, वक्र के रूप में हो जाती है। तो फिर वैसी स्थिति में ओम का नियम लागू नहीं हो पाता, मतलब V और I का अनुपात नियत नहीं रह पाता। ओम का नियम में V और I का अनुपात नियत होना चाहिए, और वह नियत मान क्या कहलाता है, चालक का प्रतिरोध कहलाता है। और प्रतिरोध R का मान अलग अलग चालकों के लिए, प्रतिरोध का मान अलग अलग, माने V by I का जो अनुपात है वह R नियत होता है, और यह निर्भर करता है, माने प्रतिरोध निर्भर करता है चालक की ज्यामिति पर, उसकी लंबाई पर, क्षेत्रफल पर, आकार पर, तथा दूसरा फैक्टर जिस पर चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है वह है बाहरी कारकों पर, जैसे ताप का प्रभाव, ताप बढ़ने से चालक का प्रतिरोध बढ़ता है। तो चालक का प्रतिरोध किन किन चीज़ों पर निर्भर करता है, यह लघु उत्तरीय प्रश्न में प्रायः बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं में पूछा जाता है। जहां आर एक समानुपाती नियतांक है जिसे चालक का प्रतिरोध कहा जाता है।
तो ओम का नियम का गणितीय रूप V equal to I R, और इसी से हमें V तथा आई का अनुपात V by I equal to नियतांक आर, जिसे चालक का प्रतिरोध हो गया, ये नियत है, आर नियतांक है, समानुपाती नियतांक है, जिसे चालक का प्रतिरोध कहा जाता है। तो V by I equal to R मतलब चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर और चालक तथा चालक से प्रवाहित होने वाली धारा का अनुपात हमेशा नियत होता है और उस नियत चीज़ को आर संकेत से सूचित किया जाता है, जिसे चालक का प्रतिरोध कहा जाता है। इसे समीकरण नंबर इसको दो मान लिया जाए। अब चूंकि किसी चालक से प्रवाहित होने वाली धारा उसके सिरों पर आरोपित विभवांतर के समानुपाती होता है, अतः अगर धारा आई तथा विभवांतर के बीच में ग्राफ खींचा जाए तो मूल बिंदु से होकर गुजरने वाली एक सीधी रेखा प्राप्त होती है, जो यह बतलाती है कि आई वेरीज भी, मतलब धारा विभवांतर के समानुपाती है। मतलब इस ग्राफ से, आई भी ग्राफ से, धारा विभवांतर ग्राफ से ओम के नियम का सत्यापन हो जाता है, यह स्पष्ट हो जाता है कि ओम का नियम सही है। तो आई we graph को खींचा जा सकता है, वाई एक्सिस पर धारा को रख करके, आई संकेत है धारा का, और एक्स एक्सिस पर विभवांतर भी को रख करके, और विभवांतर के अलग-अलग मानों के लिए विभवांतर को वोल्ट में व्यक्त करेंगे और धारा को एम्पियर में। तो अलग-अलग मान विभवांतर का, उसके संगत धारा का मान भी अलग-अलग है। तो उसमें कई बिंदुएं, कई पॉइंट्स प्राप्त होंगे और सभी बिंदुओं को मिलाने पर जो एक सरल रेखा प्राप्त होगी, सीधी रेखा मूल बिंदु से गुजरने वाली। ये सीधी रेखा है ओ ए, मूल बिंदु से गुजरने वाली सीधी रेखा ओ ए है। और यह सीधी रेखा से यह स्पष्ट है कि जैसे जैसे विभवांतर का मान चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर बढ़ेगा, वैसे वैसे धारा भी बढ़ेगी। तो ये हो गया धारा, ये <clears throat> किसी चालक के लिए धारा विभवांतर ग्राफ, आई वी ग्राफ। ये चित्र एक, चालक के लिए धारा विभवांतर ग्राफ, जिससे ओम के नियम का सत्यापन हो जाता है। यह इससे स्पष्ट है कि ओम का नियम सही है। इसे संकेत में आई भी ग्राफ, आई धारा का संकेत है, भी विभवांतर का संकेत। और आई भी ग्राफ का जो स्लोप होगा, स्लोप का मतलब ढाल, सरल रेखा की ढाल कैसे होती है, टैन थीटा, मतलब अगर एक्स अक्ष से झुकाव इस लाइन का सरल रेखा का थीटा होगा, तो यहाँ पर कोई बिंदु अगर हम ले लेंगे, इस पर, इस पर सपोज करते हैं कोई बिंदु पी है, तो पी से लंब डालेंगे विभवांतर अक्ष पर या एक्स, एक्स अक्ष पर, तो टेन थीटा लंब बटा आधार पी एन बटा ओ एन। अब ओ एन दिशा में क्या है, विभवांतर है, ओ एन दिशा में विभवांतर है, और वाई अक्ष की दिशा में क्या है, इधर वाई अक्ष है, वाई अक्ष की दिशा में ओ एन का मतलब है ओ एक्स अक्ष, अक्ष, एक्स, एक्स अक्ष की दिशा में, तो ओ एन विभवांतर को व्यक्त करता है, और ओ वाई दिशा में धारा है, तो पी एन जो है वह वाई एक्सिस के समानांतर है, तो इसके संगत धारा का मान, पी बिंदु के संगत धारा का मान यहाँ पर हम प्राप्त कर सकते हैं। और यहाँ एन बिंदु के संगत विभवांतर का मान भी अलग अलग मान होगा, यहाँ एक्स एक्सिस पर दिया हुआ उससे प्राप्त हो जाएगा। तो इस सरल रेखा आई वी ग्राफ का स्लोप जो है टेन थीटा, वह प्रतिरोध के व्युत्क्रम कर देगा। I by V, V by I अभी हमने देखा, we by विभवांतर तथा धारा का अनुपात हमेशा नियत होता है, जिसे चालक का प्रतिरोध कहा जाता है। तो यहाँ आई वी ग्राफ की ढाल स्लोप, स्लोप टेन थीटा, ये स्लोप हो गया, ढाल को स्लोप कहा जाता है अंग्रेजी में। स्लोप से प्रतिरोध का व्युत्क्रम प्राप्त होता है, प्रतिरोध का उल्टा, जिसे चालकत्व कहा जाता है, कंडक्टेंस, जी जिसे जी संकेत से सूचित करते हैं या सी से, C equal to one by R, प्रतिरोध का व्युत्क्रम प्राप्त होता है, व्युत्क्रम प्राप्त होता है। तो इस आईवी ग्राफ की सरल रेखा से मूल बिंदु से गुजरने वाली सीधी रेखा से ओम के नियम का सत्यापन हो जाता है। तो आईवी ग्राफ का स्लोप हो गया रेखा ओ ए की ढाल, रेखा सरल रेखा ओ ए की ढाल is equal to tan theta. Theta हमने एक्स एक्सिस से माने विभवांतर अक्ष से सरल रेखा का झुकाव को लिया है, टेन थीटा, टेन थीटा लंब बटा आधार P N upon O N, P N equal to I, Y अक्ष के अनुरेख धारा है आई अपॉन भी, और आई अपॉन भी क्या होगा, वी बाई आई आर है तो वन बाई आर, मतलब प्रतिरोध का व्युत्क्रम, सरल रेखा की ढाल देगा प्रतिरोध का व्युत्क्रम का मान। और अगर <clears throat> we आई ग्राफ खींचा जाए तो वोल्टेज को पलट करके, मतलब वाई एक्सिस पर रख करके, वाई एक्सिस पर अगर वोल्टेज रखा जाए और एक्स अक्ष पर अगर धारा को रखा जाए, एक्स अक्ष पर धारा को रखा जाए, तो धारा के भिन्न भिन्न मानों के लिए विभवांतर का भी अलग अलग मान होगा। तो धारा के भिन्न भिन्न मानों के लिए विभवांतर का भी, विभवांतर के भिन्न भिन्न मानों के लिए धारा का मान भी अलग अलग होगा। इसको ये एम्पियर में व्यक्त करेंगे और <clears throat> विभवांतर को वोल्ट में। तो यहाँ पर भी सरल रेखा प्राप्त होगी, जो कि बतला रहा है कि वी वेरीज यहाँ पर भी, वी वेरीज आई।
और यहाँ पर धारा विभवांतर के समानुपाती और यहाँ <clears throat> विभवांतर धारा के समानुपाती। तो वी आई ग्राफ भी सरल रेखा प्राप्त होगी, जिससे भी ओम का नियम का सत्यापन हो रहा है। ये ओ बी लाइन, ओ बी रेखा, वो भी सरल रेखा है, जो कि जो कि धारा तथा विभवांतर के बीच में ग्राफ को बतलाता है, जो कि सरल रेखीय है, जिससे कि ओम का नियम का सत्यापन होता है। अब यहाँ पर भी अगर इस ओ बी रेखा का एक्स एक्सिस से झुकाव थीटा मान लिया जाए और यहाँ पर कोई बिंदु ले लिया जाए, सपोज करते हैं बिंदु क्यू है, यहाँ पर क्यू से लंब डाल लिया जाए, यहाँ क्यू डी, तो यहाँ पर भी ये चित्र दो, ये विभवांतर धारा ग्राफ, वाई एक्सिस पर विभवांतर है, एक्स एक्सिस पर धारा, विभवांतर धारा ग्राफ, और चित्र एक में धारा विभवांतर ग्राफ। धारा विभवांतर चालक से प्रवाहित होने वाली धारा विभवांतर के समानुपाती होती है या विभवांतर धारा के समानुपाती होता है। विभवांतर धारा ग्राफ, वी आई ग्राफ, और वी आई ग्राफ की ढाल से हमको चालक का प्रतिरोध मिलेगा। ये वाई एक्सिस के अनुरेख विभवांतर है, तो क्यू डी जो है होगा, माने इस बिंदु क्यू के संगत यहाँ पर विभवांतर का मान होगा। यहाँ पर एक्स अक्ष पर धारा है तो धारा का कई मान होगा, एम्पियर में ही माने अलग अलग बिंदुओं पर अलग अलग मान होगा। उसी ढंग से विभवांतर अक्ष पर भी अलग अलग बिंदुओं पर विभवांतर का अलग अलग मान होगा। तो क्यू बिंदु के संगत विभवांतर का जो मान होगा और डी बिंदु के संगत यहाँ क्या देगा, धारा का मान होगा। तो इस प्रकार ये <clears throat> टेन थीटा से V I graph, V I graph की ढाल स्लोप से हमें प्राप्त होगा tan theta equal to लंब बटा आधार Q D upon O D, Q D upon O D. Q D क्या है, विभवांतर वी अपॉन आई, और वी अपॉन आई क्या देगा, चालक का प्रतिरोध आर, जो कि नियत होता है, मतलब वोल्टेज तथा धारा का अनुपात नियत होता है। यही ओम का नियम का गणितीय रूप से, ओम का नियम का गणितीय रूप है, V equal to I R से प्राप्त हुआ, वी बाई आई माने विभवांतर और धारा का अनुपात हमेशा नियत होता है। तो ये हो गया चालक का प्रतिरोध, ये प्रतिरोध हो गया। तो वी आई ग्राफ से प्रतिरोध का मान मिलता है और आई वी ग्राफ से जैसा कि हमने देखा प्रतिरोध का व्युत्क्रम, जिसे चालकत्व कहा जाता है, कंडक्टेंस, जिसे सी या कैपिटल जी संकेत से सूचित किया जाता है। अब चालक के प्रतिरोध को हम कैसे डिफाइन करेंगे? चालक का प्रतिरोध, इसको अंग्रेजी में Resistance कहा जाता है, Resistance.
तो किसी चालक के द्वारा इसमें प्रवाहित होने वाली धारा का विरोध ही उस चालक का प्रतिरोध कहलाता है। किसी चालक द्वारा इसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध विरोध करना चालक के द्वारा उस चालक का प्रतिरोध कहलाता है। किसी चालक द्वारा इसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध करना उस चालक का प्रतिरोध कहलाता है। और किसी चालक का प्रतिरोध विभवांतर तथा धारा का अनुपात के बराबर होता है, जिसको हमने पहले ही दिखा दर्शाया। आर इजकल टू प्रतिरोध आर इजकल टू यह चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर और उसमें प्रवाहित होने वाली, चालक में प्रवाहित होने वाली धारा का अनुपात के बराबर होता है गणितीय रूप से। R equal to V by I. लेकिन उस चालक के द्वारा, किसी चालक के द्वारा उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध उत्पन्न करने का जो गुण है वह चालक का, उस चालक का प्रतिरोध कहलाता है और गणितीय रूप में यह विभवांतर तथा धारा के अनुपात के बराबर होता है प्रतिरोध। अब शुरू में ही मैंने जिक्र किया था कि प्रतिरोध किन किन चीज़ों पर निर्भर करता है। तो प्रतिरोध की जो निर्भरता है, प्रतिरोध की निर्भरता, प्रतिरोध निर्भर करता है चालक की ज्यामिति पर। प्रतिरोध पहला, ये लघु उत्तरीय प्रश्न में भी पूछा जाता है कि प्रतिरोध किन किन चीज़ों पर निर्भर करता है। तो प्रतिरोध किसी चालक का प्रतिरोध चालक की ज्यामिति पर निर्भर करता है। ज्यामिति का मतलब आकार, क्षेत्रफल, चालक की ज्यामिति, आकार या लंबाई क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। चालक का प्रतिरोध लंबाई या आकार, क्षेत्रफल, ये सभी ज्यामिति हैं, ज्योमेट्री पर। और दूसरी निर्भरता चालक की होती है बाहरी कारकों पर। बाहरी कारकों जैसे ताप का प्रभाव, दाब का प्रभाव, घनत्व इत्यादि। बाहरी कारकों पर, बाहरी कारक का मतलब ताप, दाब, घनत्व इत्यादि का प्रभाव, ताप, दाब, घनत्व, आर्द्रता इत्यादि का प्रभाव, ताप, दाब इत्यादि बाहरी कारकों हैं, कारक हैं, एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जिस पर कि चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है। अब इसका मात्रक देखा जाए, प्रतिरोध का मात्रक, प्रतिरोध का एसआई मात्रक और प्रतिरोध चूँकि विभवांतर तथा धारा के अनुपात के बराबर होता है, तो विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट, धारा का मात्रक होता है एम्पियर। तो वोल्ट प्रति एम्पियर, जिसे ओम कहा जाता है। इसका प्रचलित मात्रक ओम है। ऐसे वोल्ट प्रति एम्पियर है, लेकिन इसे ओम कहा जाता है। साइमन ओम के नाम पर ओम, इसका संकेत ओमेगा होता है। तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। और इसका बड़ा मात्रक किलो ओम, मेगा ओम, जैसे कि प्रतिरोध का बड़ा मात्रक किलो ओम, एक किलो ओम, एक के ओमेगा इजकल टू एक हज़ार ओम। फिर इससे भी बड़ा मात्रक मेगा ओम, ये ten to power six ohm हो गया, दस लाख ओम, एक मेगा ओम। ये सब बड़ा मात्रक है, किलो ओम, मेगा ओम, लेकिन इसका छोटा मात्रक एसआई मात्रक ओम होता है, जो वोल्ट प्रति एम्पियर होता है। और एक ओम को हम परिभाषित कर सकते हैं एक वोल्ट बटा एक, एक वोल्ट बटा एक एम्पियर। अगर चालक के सिरों के, सिरों पर एक वोल्ट का विभवांतर आरोपित करने से अगर एक एम्पियर की धारा उस चालक में प्रवाहित हो तो हम कह सकते हैं कि उस चालक का प्रतिरोध एक ओम है। अब प्रतिरोध का विमीय सूत्र, लघु उत्तरीय प्रश्न में, ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ प्रश्न में, मल्टीपल चॉइस बहुविकल्पीय प्रश्न में या फिलअप द ब्लैंक में, तो या प्रतिरोध का विमीय सूत्र को लिखें वन मार्क्स में, जैसे कि सीबीएसई बोर्ड में पूछा जाता है इस ढंग का प्रश्न, तो प्रतिरोध का विमीय सूत्र को लिखना। तो एक अंक के प्रश्न में यह इम्पोर्टेंट है, प्रतिरोध का विमीय सूत्र, विमीय सूत्र, प्रतिरोध का विमीय सूत्र एम अंदर ब्रैकेट एम एल का पावर टू, टी का पावर माइनस थ्री, ए का पावर माइनस टू, ये प्रतिरोध का विमीय सूत्र हो गया। एम एल का पावर टू, टी का पावर, टी का पावर माइनस थ्री, ए का पावर माइनस टू, प्रतिरोध का विमीय सूत्र हो गया एम एल का पावर टू, टी का पावर माइनस थ्री, ए का power minus two, M L का पावर टू, टी का पावर माइनस थ्री, ए का पावर माइनस टू। इस विमीय सूत्र को ठीक ढंग से याद कर लेना होगा, क्योंकि इसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न में अक्सर पूछा जाता है। अब इस वीडियो में अगला टॉपिक हम लोगों को डिस्कस करना है प्रतिरोध पर ताप का प्रभाव। तो इसमें पहले चालक का हम देख लें। किसी चालक का प्रतिरोध ताप पड़ने से बढ़ता है, और ऐसा इसलिए कि चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉन काफ़ी संख्या में पाए जाते हैं। जब चालक का ताप बढ़ाया जाता है तो उसके मुक्त इलेक्ट्रॉनों की का की चाल बढ़ जाती है, जिससे उनकी गति ऊर्जा भी बढ़ जाती है, और वे मुक्त इलेक्ट्रॉन चालक के अंदर एक दूसरे से ताप बढ़ने पर टकराने लगते हैं, जल्दी जल्दी टकराने लगते हैं, जिससे कि उनके गमन में, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के गमन में रुकावट उत्पन्न होती है, जो और वही रुकावट प्रतिरोध कहलाता है। तो किसी चालक का किसी चालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने से निम्न संबंध के अनुसार बढ़ता है। यहाँ हम लोग प्रतिरोध की ताप पर निर्भरता को देख रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। तो किसी चालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने से निम्न संबंध के अनुसार बढ़ता है और वह रिलेशन है R T equals to R zero one plus alpha into delta T. ताप में परिवर्तन, तो एक ताप टी है, दूसरा ताप जीरो है, तो टी माइनस जीरो तो टी ही हो जाएगा। यहाँ R zero zero degree centigrade पर चालक का प्रतिरोध है, R zero zero degree C ताप पर ताप पर चालक का प्रतिरोध R T R T T degree C ताप पर चालक का प्रतिरोध है और अल्फा चालक के लिए चालक का प्रतिरोध ताप गुणांक है, जिसका मान काफ़ी कम होता है लेकिन धनात्मक होता है चालक के लिए तथा अर्धचालक के लिए ऋणात्मक होता है। अल्फा चालक का प्रतिरोध ताप गुणांक, चालक का प्रतिरोध ताप गुणांक। जो कि चालक के लिए काफ़ी कम, लेकिन इसका मान काफ़ी कम लेकिन धनात्मक होता है, चालक के लिए धनात्मक, चालक के लिए इसका मान धनात्मक। यहाँ स्पष्ट है, अगर ब्रैकेट को यहाँ हटाया जाए तो ये R zero plus R zero into alpha T, मतलब प्रारंभिक ताप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर जो प्रतिरोध होगा चालक का, उसमें R zero into alpha T जो फैक्टर है वह इसमें ऐड हो जाएगा। इसका मतलब है कि ताप बढ़ाएंगे, टी का मान बढ़ाएंगे, शुरू का ताप तो इसमें जीरो है लेकिन बाद का ताप पचास डिग्री, सौ डिग्री, दो सौ डिग्री, पाँच सौ डिग्री कुछ भी हो सकता है। तो जितना ताप है इंक्रीज किया तो उससे क्या होगा कि आर जीरो प्रारंभिक मान जो है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर चालक का जो प्रतिरोध का मान है उसमें R zero into alpha T, alpha का मान ही हालांकि काफ़ी कम होता है लेकिन फिर भी कुछ मान होगा, और टेम्परेचर का मान है ही, तो आपस में मल्टीप्लाई करने पर इस factor R zero alpha T का मान भी कुछ होगा। तो वह आर जीरो में प्रारंभिक प्रतिरोध जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर चालक का प्रारंभिक प्रतिरोध में ऐड हो जाएगा। तो इसलिए ताप बढ़ने पर टी बढ़ा हुआ ताप है चालक का प्रतिरोध का मान बढ़ता है, इस रिलेशन से स्पष्ट है। यदि शुरू में प्रारंभिक अगर चालक का प्रारंभिक ताप जीरो नहीं है, मान लिया कि कमरे का ताप है, कमरे का ताप है 27 डिग्री सी, 27 डिग्री सेंटीग्रेड, तो प्रारंभिक ताप टी वन ट्वेंटी सेवन हो गया और अंतिम ताप 100 डिग्री हो गया या 200 डिग्री सी हो गया, तब इस फार्मूला में हम थोड़ा सा इस फार्मूला को हम व्यक्त कर सकते हैं। यदि चालक का प्रारंभिक ताप जीरो शून्य नहीं हो तब हम व्यक्त कर सकते हैं। यदि चालक का प्रारंभिक ताप प्रारंभिक ताप शून्य नहीं हो, जीरो डिग्री सी नहीं हो, सी नहीं हो, तो उस वैसी स्थिति में समीकरण एक को हम निम्न ढंग से व्यक्त कर सकते हैं। तो समीकरण एक को निम्न ढंग से व्यक्त किया जा सकता है, और यहाँ पर अल्फा सी भी हम लिख सकते हैं, कंडक्टर के लिए है, अल्फा की जगह अल्फा सी भी लिख सकते हैं। चालक का प्रतिरोध ताप गुणांक कंडक्टर सी फॉर, यहाँ सी कंडक्टर के लिए आया है, चालक के लिए निम्न ढंग से व्यक्त किया जा सकता है। और वह रिलेशन क्या होगा, R two equal to R one one plus alpha T two minus T one, ये तापक्रम अंतर है। इसी रिलेशन को केवल यहाँ पर टी के जगह आर टू कर दिए। Are to क्या है, टी टू ताप पर, जब ताप बढ़ करके टी टू, चालक का ताप बढ़ करके टी टू डिग्री सी हो गया तो वह उस ताप पर प्रतिरोध are to है। और टी वन क्या है, प्रारंभिक ताप टी वन डिग्री सी पर चालक का प्रतिरोध आर वन है, और फिर अल्फा एक बार से चालक का प्रतिरोध ताप गुणांक है, यहाँ अल्फा सी भी लिखा जा सकता है। तो ये फॉर्मूला हो गया ये, और इससे भी स्पष्ट है कि यहाँ प्लस साइन है, तो अगर ब्रैकेट हटाएंगे तो R one plus R one alpha T two minus T one, तो R one alpha T two minus T one का जो भी वैल्यू होगा वह प्रारंभिक ताप टी वन डिग्री सी पर चालक का प्रतिरोध आर वन में ऐड हो जाएगा, उसमें उसमें माने ऐड हो जाएगा, सम हो जाएगा, उसमें जोड़ जुड़ जाएगा, उसमें जुड़ जाएगा। तो इस इस प्रकार ताप बढ़ने पर चालक का प्रतिरोध का मान बढ़ेगा। और ये समीकरण दो हो गया। ये फार्मूला तब लागू होगा जब चालक का प्रारंभिक ताप शून्य जीरो डिग्री सेंटीग्रेड नहीं है। और इस फार्मूला पर N C E R T text book में क्लास ट्वेल्व का इसमें तीन प्रॉब्लम्स है जिसको कि बाद में सॉल्व किया जाएगा वीडियो द्वारा। तो इस पर तीन प्रॉब्लम है इस फार्मूला पर, जिसमें प्रारंभिक ताप चालक का जीरो डिग्री सी नहीं दिया हुआ है, किसी में कमरे का ताप है और या किसी में शुरू का ताप दूसरा मान है।
तो ये फार्मूला लागू होगा जब शुरू का चालक का ताप प्रारंभिक ताप शून्य नहीं है। और यहाँ भी प्लस साइन है, इससे स्पष्ट है कि ताप बढ़ने पर चालक का प्रतिरोध का मान बढ़ेगा। इससे हम अल्फा के लिए फार्मूला निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं R two by R one equal to alpha T two minus T one, फिर R two minus R two by R one minus one equal to alpha T two minus T one. तो उसको लिख सकते हैं R two by R one minus one को R two minus R one by R one, तो equal to alpha T two minus T one, इसलिए alpha equal to R two minus R one, R two minus R one upon R one T two minus T one. तो अल्फा के लिए प्रतिरोध ताप गुणांक के लिए, चालक का प्रतिरोध ताप गुणांक के लिए सूत्र प्राप्त हो जाएगा। तो इसलिए अल्फा के लिए सूत्र प्रतिरोध ताप गुणांक alpha equal to R two minus R one upon R one multiplied by T two minus T one. तो इससे अल्फा डिफाइन होगा। चालक का ताप प्रतिरोध ताप गुणांक, प्रतिरोध, चालक के प्रतिरोध में परिवर्तन बटा प्रारंभिक प्रतिरोध गुणे तापक्रम में परिवर्तन या तापक्रम में वृद्धि। मतलब इसको लिख सकते हैं प्रतिरोध में परिवर्तन, अल्फा को डिफाइन कर सकते हैं। अल्फा का फॉर्मूला हो गया प्रतिरोध में परिवर्तन, चालक के प्रतिरोध में परिवर्तन अपॉन चालक का प्रारंभिक प्रतिरोध, प्रारंभिक प्रतिरोध और मल्टीप्लाइड बाई ताप में वृद्धि, ताप में परिवर्तन या ताप में वृद्धि। तो ये अल्फा के लिए फॉर्मूला हो गया। चालक के प्रतिरोध का ताप पर निर्भरता, मतलब ताप बढ़ने से चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, तो उस सूत्र से ये अल्फा का चालक के लिए प्रतिरोध ताप गुणांक का फॉर्मूला आ गया R two minus R one upon R one into T two minus T one. इसको हम व्यक्त कर सकते हैं प्रतिरोध में परिवर्तन R two minus R one, R one प्रारंभिक प्रतिरोध है और T two minus T one ताप में वृद्धि है। अब अल्फा का जो मात्रक होता है एसआई मात्रक, प्रतिरोध का मात्रक ओम होगा, प्रारंभिक प्रतिरोध का मात्रक भी ओम होगा, एसआई मात्रक, ये कैंसिल हो जाएगा। तो ताप में वृद्धि, ताप का होता है केल्विन, तो इसका एसआई मात्रक केल्विन इनवर्स हो जाएगा। और जब ताप को डिग्री सेंटीग्रेड में व्यक्त किया जाएगा तो उस सिचुएशन में अल्फा का मात्रक हो जाएगा, प्रतिरोध ताप गुणांक का मात्रक डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स। तो अल्फा का मात्रक केल्विन इनवर्स या डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स होता है। तो ये हो गया किसी चालक का प्रतिरोध, प्रतिरोध का ताप पर निर्भरता, मतलब प्रतिरोध पर ताप का प्रभाव। अब अर्धचालक का, अर्धचालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने के साथ घटता है, इसलिए कि अर्धचालक में मुक्त इलेक्ट्रॉन बहुत कम होते हैं, लेकिन जब अर्धचालक जैसे कार्बन है, जर्मेनियम है, सिलिकॉन है, सेलेनियम है, तो उसका ताप बढ़ाया जाएगा तो उसके जो बॉन्ड्स हैं, कोवैलेंट बॉन्ड्स, सहसंयोजक बंधन अर्धचालक वह टूटते हैं और वैसी स्थिति में बहुत संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन तथा छिद्र होल्स उत्पन्न होते हैं। इसलिए जब चालक अर्धचालक का ताप बढ़ाया जाएगा तो उसका प्रतिरोध, मुक्त इलेक्ट्रॉन काफ़ी संख्या में उत्पन्न होंगे और अर्धचालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने से बढ़ने के बजाय घटेगा, मतलब उल्टा है। तो उसके लिए भी संबंध देख लें हम लोग। तो किसी अर्धचालक का आप लोग नोट करें, किसी अर्धचालक का प्रतिरोध, दूसरा किसी अर्धचालक, अर्धचालक का एग्जाम्पल हमने बतलाया कार्बन, जर्मेनियम, सिलिकॉन, सेलेनियम। लेकिन जर्मेनियम तथा सिलिकॉन दो सामान्य रूप से उपयोग में लाए जाने वाले अर्धचालक हैं। किसी अर्धचालक जैसे कार्बन है, germanium G, silicon S I, selenium संकेत, इसका संकेत एस ए सी इत्यादि, ये सब अर्धचालक हैं। अर्धचालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने से घटता है, कारण मैंने बतला दिया प्रारंभ में ही। ताप बढ़ने से निम्न संबंध के अनुसार घटता है, निम्न संबंध के अनुसार घटता है। R T equals to R zero one minus alpha S, यहाँ अल्फा एस लिया मतलब सेमीकंडक्टर, अर्धचालक अंग्रेजी सेमीकंडक्टर होता है, तो अर्धचालक के लिए प्रतिरोध ताप गुणांक अल्फा एस हो गया, और इंटू टी, प्रारंभिक ताप में परिवर्तन, अंतिम ताप टी है लेकिन शुरू का ताप जीरो है अर्धचालक का, तो T minus zero that is T. और इस संबंध से इसके लिए इक्वेशन वन हो गया ये यहाँ पर अर्धचालक के लिए रोमन में इक्वेशन वन दे दिए, और ऐसे कुल मिलाकर के समीकरण चार होता। तो यहाँ माइनस साइन से स्पष्ट है, अगर ब्रैकेट को हटाया जाए तो R zero minus alpha S, alpha S into T, तो उसका कुछ भी मान होगा तो आर जीरो अल्फा एस का जो भी मान होगा तो वह जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर अर्धचालक का प्रतिरोध में इससे घटेगा, इसलिए ताप बढ़ाया जाएगा, टी का वैल्यू, ये बढ़ा हुआ ताप है टी और जीरो प्रारंभिक ताप है, तो अर्धचालक का प्रतिरोध घटेगा। यहाँ अल्फा एस क्या है, आर टी क्या है, आर टी क्या है, टी डिग्री सेंटीग्रेड पर, टी डिग्री सी ताप पर अर्धचालक का प्रतिरोध है। आर जीरो क्या है, जीरो डिग्री सी ताप पर अर्धचालक का प्रतिरोध है। अल्फा एस क्या है, अल्फा एस है यहाँ अर्धचालक के लिए प्रतिरोध ताप गुणांक, जिसका मान तो कम होता ही है, लेकिन अर्धचालक के लिए अल्फा एस का मान ऋणात्मक होता है और चालक के लिए अल्फा सी का मान धनात्मक होता है। C for conductor, S for semiconductor. Alpha S हो गया अर्धचालक का प्रतिरोध ताप गुणांक, जो कि ऋणात्मक होता है अर्धचालक के लिए प्रतिरोध ताप गुणांक, चालक के लिए धनात्मक मान तो अल्प होता है दोनों में, लेकिन ये ऋणात्मक में चला जाएगा और चालक के लिए ऋणात्मक मान होगा।
और R zero zero degree centigrade प्रारंभिक ताप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर चालक अर्धचालक का प्रतिरोध तथा आर टी क्या है, टी डिग्री सी ताप पर जब ताप बढ़ गया तो उस ताप टी डिग्री सी ताप पर बढ़े हुए ताप टी डिग्री सी पर चालक का प्रतिरोध, अर्धचालक का प्रतिरोध। और यदि अर्धचालक का प्रारंभिक ताप जीरो डिग्री सी नहीं है, अगर कमरे का ताप है प्रारंभिक ताप 27 डिग्री या 20 डिग्री है, तो उस स्थिति में इस संबंध को वैसे ही लिखा जा सकता है, व्यक्त किया जा सकता है जैसा कि हम लोगों ने चालक के केस में देखा। तो यदि अर्धचालक का प्रारंभिक ताप शून्य नहीं है, अर्धचालक का प्रारंभिक ताप जीरो डिग्री सी नहीं हो, तो उपरोक्त संबंध को समीकरण एक को हम निम्न ढंग से व्यक्त कर सकते हैं। R two is equal to R one one minus alpha S प्रतिरोध ताप गुणांक अर्धचालक के लिए T two minus T one, T two minus T one, ये इसके लिए समीकरण दो हो गया रोमन में। यहाँ आर वन क्या है, केवल आर टी की जगह are to कर दिए, आर वन आर जीरो के जगह आर वन कर दिए, क्योंकि शुरू का टेम्परेचर जीरो नहीं है और टी वन भी जीरो नहीं है, टी वन प्रारंभिक ताप हो गया, टी टू क्या है, अंतिम ताप हो गया, बढ़ा हुआ ताप, अल्फा एस प्रतिरोध का अर्धचालक का प्रतिरोध ताप गुणांक, और R one T one degree प्रारंभिक ताप टी वन डिग्री सी पर अर्धचालक का प्रतिरोध आर वन हो गया, आर वन है, तथा R two T two degree जो परिवर्तित ताप है, बढ़ा हुआ ताप है टी टू डिग्री सी, उस पर अर्धचालक का प्रतिरोध क्या है, आर टू है। तो निश्चित रूप से ये इस संबंध से भी क्लियर है कि R two equal to R one one minus, अगर ब्रैकेट को हटा one minus alpha S T two minus T one, bracket को हटाया जाए तो आर वन से मल्टीप्लाई होगा वन में, तो आर वन और फिर माइनस फिर आर वन से मल्टीप्लाई होगा इसमें, तो R one alpha S T two minus T one, मतलब टी वन डिग्री सी प्रारंभिक ताप पर जो भी प्रतिरोध होगा उसमें से alpha S R one alpha S T two minus T one का मान घटेगा, मतलब ताप बढ़ने पर चालक का प्रतिरोध घटता है, सॉरी अर्धचालक का प्रतिरोध घटता है। जबकि चालक के केस में हमने देखा कि ताप बढ़ने से चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, लेकिन अर्धचालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने से घटता है। कारण वही है, ताप बढ़ने पर अर्धचालक में बहुत संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होते हैं बॉन्ड के टूटने से, सहसंयोजक बंधन के टूटने से, कोवैलेंट बॉन्ड्स के टूटने से, जिसके कारण मुक्त इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होते हैं अधिक संख्या में, जिसके कारण ताप बढ़ने पर अर्धचालक की प्रति अर्धचालक का प्रतिरोध बढ़ने के बजाय घटता है। यहाँ माइनस साइन से स्पष्ट है। तो इसी के साथ यह वीडियो अब समाप्त होता है। यदि यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, दूसरों से शेयर भी करें तथा सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि जैसे ही आप इस चैनल को, यूट्यूब चैनल Physics quantum classes by Abhay Kumar को सब्सक्राइब कर लेंगे तो जो भी वीडियो, जो कि हमेशा चूँकि इस चैनल से हमेशा लगातार वीडियो भेजे जा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में जैसे ही इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो उसकी सूचना आप तक उसी क्षण जिस समय वीडियो को अपलोड किया जाएगा आपको मिल जाएगी। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। और यह चैनल अब हिंदी माध्यम में भी जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, टॉपिक्स हैं, उसको वीडियो के, वीडियो के रूप में आप तक पहुंचा रहा है, जो परीक्षा, परीक्षा के लिए काफ़ी उपयोगी हैं, परीक्षा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। Thank you very much.